हेलो my dear friends, मैं हूं योगेश और आप लोग हैं CADYogi में। आशा करता हूं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं Road Chainange के बारे में। और Road Chainange होता क्या है, थोड़ा सा इसको समझने से पहले मैं एक बात कह दूँ आप लोगों से, क्योंकि देखो मेरे पास इस वीडियोस के लिए कमेंट आए थे फ्रेंड्स। मेरा एक्चुअली फील्ड मैकेनिकल से है, और सिविल या आर्किटेक्ट से नहीं हूँ मैं, बट कुछ कमेंट्स आए थे बच्चों के, तो मुझे लगा कि ठीक है मेरे कमेंट्स हैं तो मुझे उनकी बात को भी पूरा करना है, इसलिए मैं ये वीडियो भी लेके उनके लिए आया हूँ और कुछ रिसर्च करी है मैंने और फिर ये तैयार किया इसके बारे में। तो आते हैं वीडियो पे। Road Chainange होता क्या है। नॉर्मली आप लोग जब रोड देखते हैं, इस टाइप से कोई रोड होती है तो उस पर कुछ इस टाइप के साइन होते हैं, है ना। तो ये साइन का मतलब होता है, एक तो आपको दिखाते हैं कि वो जगह कितनी किलोमीटर दूरी पे है, कितना बचा हुआ है। जैसे यहाँ पे साइड में एक, एक ये मार्किंग दिया जाता है, ये हर किलोमीटर पे मेनली होता है और इससे मार्किंग देते हैं कि इस इस किलोमीटर पे आप इतने किलोमीटर निकल चुके हैं, या एक एक किलोमीटर के इससे मार्किंग करी जाता है। बेसिकली ये रोड पे मार्किंग के लिए होता है, जिससे आपको मालूम चले कि आप कितने किलोमीटर आगे आगे हैं, कितना किलोमीटर बचा है, कितने किलोमीटर पे हैं आप, वो सारी चीज़ें इससे निकलती हैं। तो यही Chainange कहलाता है, Road Chainange जो हम देते हैं। तो ये इसे हमें AutoCAD में किस तरीके से देना है, आ, किस किसी रोड पे किस तरीके से इसकी मार्किंग करनी है, वो हम सीखने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने एक अपनी AutoCAD की फाइल ओपन करी है। नॉर्मल मैं एक रोड डिजाइन कर देता हूँ। आपके पास में जो भी लोग इस फील्ड के होंगे उनके पास प्रॉपर एक मैप होगा, एक रोड होगी, बट मैं नॉर्मली एक रफली एक आपको बताऊंगा। नॉर्मली मैंने मान लीजिए 1000 की लेंथ कर दी है एंड इस टाइप से, एंड एफ एट करके मैं यहाँ पे थोड़ा सा टेपर दूंगा एंड इस टाइप से एफ एट दबा के मैंने सो यहाँ पे मैंने और 1000 का टेप लेंथ कर दिया एंड यहाँ पे हम थोड़ा सा रेडियस दे देंगे, F enter R enter F enter R enter and 500। Road में टेपर आ जाएगा, ऐसे थोड़ा और बड़ा कर देते हैं, 800 का कर देते हैं एंड इसको हम ट्रिम कर लेते हैं।
ये इस टाइप से हमारी कोई रोड हो गई, ठीक है। आ, मुझे लग रहा है ज़्यादा टेपर लग रहा है, मैं थोड़ा सा और कम कर देता हूँ इसको, यहाँ टेपर कह रहा हूँ रेडियस को। और यहाँ से दोबारा मैंने इसको मॉडिफाई किया, थोड़ा सा बैक करता हूँ। यहाँ पे F enter, F enter, R enter six hundred, and यहाँ पे इसको थोड़ा सा छोटा करेंगे और ओके, बड़े वाले को डिलीट कर दिया मैंने एंड इसे ट्रिम कर लेते हैं। सो, अभी ठीक है। आ, इस पे अभी नॉर्मल है ये लाइन, इसको हमें पॉली लाइन में चेंज करना पड़ेगा। आ, ये पॉली लाइन है, इसमें इसको पॉली लाइन में क्लिक किया एंड लाइन जहाँ तक एंड है वहाँ पे क्लिक करेंगे एंड then आर्क लेंगे एंड जहाँ तक रेडियस है यहाँ क्लिक किया एंड फिर अगेन लाइन लेके एंड आर्क ले लिया मैंने एंड लाइन, ओके ये हो गया। एंड इसको ऑफसेट कर देते हैं थ्री हंड्रेड, ज़्यादा हो जा रहा है, और वन हंड्रेड, जो भी आपका किलो मीटर में जिसमें भी फिट में आप करते हैं उसमें आप उसको डिवाइड कर लें। सो, इसको मैं थोड़ा सा और ठीक कर देता हूँ। यहाँ पे हम एक सेंटर लाइन लोड कर लेते हैं, ये है। एंड प्रॉपर्टी में जाके इसको थोड़ा सा इसका डिस्टेंस बढ़ा देंगे। यहाँ पे आया नहीं अभी ये, ये सेंटर लाइन ये हो गया, ठीक है। एंड ये जो लाइन थी पहले की उसको डिलीट करने के लिए नॉर्मली ऐसे पकड़ लेंगे तो वो जिसके रेफरेंस से हमने पॉली लाइन डिजाइन करी थी वो हट जाएगी, ठीक है। अभी ये हो गया, इसको और छोटा कर सकते हैं, थ्री एम कर दीजिए, ये सेंटर लाइन हो गई, ठीक है। अब मेन पॉइंट पे आते हैं। ये तो नॉर्मली रफली रोड डिजाइन कर दी मैंने इस टाइप से। अभी मैं यहाँ पे मार्किंग स्टार्ट करता हूँ, यहाँ से इस पॉइंट से मैंने यहाँ पे एक पॉइंट मार्क कर दिया ट्वेंटी एम एम लाइन करके एंड टी इंटर करके मैंने यहाँ पे जीरो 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 को मैंने ये लिखा है। इसकी थोड़ी सी हाइट बढ़ाएंगे, फिफ्टीन एम एम कर देते हैं इसे एंड रोटेट कर देते हैं।
मार्किंग यहीं से स्टार्ट करेंगे ना, जहाँ से स्टार्टअप होगा हमारा, और इस टाइप से हमारी मार्किंग स्टार्ट हो गई, ठीक है। ये स्टार्ट यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा। अब मुझे लास्ट तक मार्किंग करनी है, तो सिंपल सी बात है, कमांड आती है एरे की। सबसे पहले हमको एरे कमांड यूज करनी है, ठीक है। यहाँ पे एरे कमांड कहाँ है, ये रही, ए आर एंटर कर सकते हैं। सिलेक्ट ऑब्जेक्ट कर लेते हैं, इस पूरे को सिलेक्ट कर लिया मैंने, लेफ्ट क्लिक किया एंड मान लीजिए आपको डिस्टेंस रखना है बीच का, तो मैंने 50 एम एम का डिस्टेंस रख दिया। आ, कुछ हमने मिस्टेक करी है, दोबारा से करेंगे हम, एक चीज़ छूट गई है। जब आप एरे कमांड लेते हैं, ठीक है, सो जब हम सिलेक्ट ऑब्जेक्ट करते हैं तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन आते हैं, रेक्टेंगुलर एरे करना है, पोलर एरे करना है या पाथ। हम पाथ वाला करेंगे। जिनके पास में शायद बहुत पुराने AutoCAD है, आई थिंक 2010 या 12 से पहले, उसमें मे बी पाथ का ऑप्शन नहीं हो, बाद में इन्होंने ऐड कर दिया था, तो वहाँ पर प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन अभी पाथ का ऑप्शन है तो सीधे पाथ क्लिक करेंगे। पाथ मेरा ये है, मैंने इसे सिलेक्ट कर लिया, ये पूरा मेरा इस पाथ पे इसने एरे कर दिया है। बीच का डिस्टेंस मैंने 50 कर दिया है, ठीक है, 50 40 30 जो आपको लगता है वो आप कर ले, ठीक है। मैं 50 लेके चल रहा हूँ एंड एंटर कर दिया या क्लोज कर दिया यहाँ से, ये मेरा हो गया, ठीक है। अभी आप देख रहे हैं कि यहाँ सब जीरो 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 है, ठीक है। अभी मुझे इसे चेंज करना है, यहाँ नंबरिंग करनी है। सो मैंने इसको क्या किया, यहाँ पे जाके होम में इसको यहाँ पे एक्सप्लोड कर लिया, तोड़ लिया, ये सबको छोटा कर लिया, तोड़ लिया, ठीक है, क्योंकि मुझे एक अलग कमांड यूज करनी है, इसके लिए मुझे ये तोड़ना पड़ गया। सो वो कमांड है एक्सप्रेस टूल, ठीक है। यहाँ पे आता है ऑटो नंबर, ऑटो नंबर में जाना है आपको एंड सबसे बोलेगा select object. Select object normal आपको सिलेक्ट करना है, ये अपने आप ही जो भी नंबरिंग है उसको सिलेक्ट कर लेगा एंड इंटर करना है। देन किस किधर से स्टार्टअप करना है आपको, सो एक्स से करना है, वाई की तरफ मुझे ये एक्स डायरेक्शन से, एक्स पॉजिटिव से करना है मुझे, तो इधर से मेरा ये हो गया। एंड ये बोल रहा है स्टार्टिंग नंबर इंक्रीमेंट क्या देना है आपको, ठीक है। तो जीरो से स्टार्ट करना है, कॉमा 50 का इंक्रीमेंट देना है मुझे एंड मैंने एंटर कर दिया, ठीक है। ओवर राइट ओवर राइट करेंगे, ये हो गया, ठीक है। पचास, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, ये इस तरीके से आपका, ठीक है। इसको आप वन कर देंगे तो one kilometre, two kilometre, three kilometre ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। नहीं तो आप पचास जो भी आपको देना है वो आप इंक्रीमेंट दे सकते हैं। मान लीजिए अगर हम आ, इस तरीके से करके चेक करते हैं एक बार, सिलेक्ट ऑब्जेक्ट मैंने किया एंड एक्स किया एंड इंक्रीमेंट जीरो कॉमा वन करा मैंने। और जीरो कॉमा वन करने के लिए याद रखें आपको ये, ये जो चीज़ें हैं ये आपको वन से स्टार्ट करनी पड़ेंगी तभी वो लेगा, नहीं तो अभी मैं ऐसे कर दूंगा इसको तो ये फिर ठीक है, यहाँ से इसने क्या किया, हाँ वन किलोमीटर टू किलोमीटर थ्री किलोमीटर से ले लिया इसने, ठीक है ले लिया है। बट ये गैप मैंने पचास का मैंने रखा है ना, तो वो आपको फिर एक करना पड़ेगा और छोटा करना पड़ेगा, तो इसीलिए मैंने पचास किया था कि पचास से ही डिवाइडेड हो जाएगा। तो आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से उसको रख सकते हैं, जो भी आपको चाहिए होगा। मेन चीज़ थी ये कमांड समझना। एक्सप्रेस टूल नॉर्मली एरे में जाना है, एरे में उसको नंबरिंग कर देनी है, वहाँ पे उसको एक्सप्लोड कर देना है और एक्सप्रेस टूल में जाके नंबरिंग ऑटो नंबरिंग कर लेनी है। जिस तरह से भी आपको स्टार्ट करना है। अगर हम इधर से करना था तो आप एक्स में वन कॉमा जीरो कर सकते थे, इधर से स्टार्ट हुआ था, ठीक है। सो इसी तरीके से यहाँ भी मार्किंग करते हैं। आपने रोड पे देखा होगा कहीं कहीं पे आ, यहाँ पे कुछ इस टाइप का होता है। आ, मैं इसको सॉलिड कर लेता हूँ एंड एरे में जाके मैंने इसे क्लिक किया एंड पाथ किया, तो यहाँ पे फिफ्टी डिस्टेंस कर देते हैं, है ना। तो इस टाइप में ये भी और बड़ा होना चाहिए था, ठीक है। ये इसको करते हैं फिर से, पाथ दिया मैंने एंड फिफ्टी का गैप कर दिया। तो आपने देखा ना बीच बीच में रोड के जो सेंटर में एक मार्किंग होती है जिससे मतलब है लेफ्ट हैंड पे कौन चलेगा, राइट हैंड पे, दोनों एक रोड को बीच में डिवाइड किया जाता है लेफ्ट एंड राइट के लिए। सो ये भी आप इस तरीके से एरे से नॉर्मल कर सकते हैं। एरे कमांड से पाथ लेके ये मार्किंग कर दी और ये मार्किंग नंबर वाले तो मैंने बताई थी आपको। सो आई होप, मुझे लगता है कि आपको ये समझ में आ गया होगा और जो लोग मुझसे ये पूछ रहे थे इसके बारे में कमेंट में, उन्हें ये समझ में आया होगा। और फ्रेंड कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ लेना, मैं उसे भी क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगा आप लोग के लिए, ठीक है। और ऐसे ही कमेंट करते रहिए, अपनी क्वेरी डालते रहिए, हम आपके लिए प्रॉपर उस आपकी रिक्वायरमेंट को पूरा करेंगे। फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, अपने फ्रेंड्स मित्रों से ज़रूर शेयर कर दें और बेल आइकन पे क्लिक कर देना, क्योंकि ज़रूर आपको नेक्स्ट नोटिफिकेशन तभी मिल पाएगा। एंड बस आज के लिए इतना ही। कमेंट बॉक्स में कुछ पूछते रहिए और आज के लिए बस इतना ही। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।